नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर रूपाली जैन और Ayurveda for Everyone में आपका स्वागत है। देखिए, पंच ज्ञानेंद्रियों में हमारी जो आंखें हैं वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण इंद्रिया है। तो अगर आप अपनी आंखों को हमेशा स्वस्थ, हमेशा निरोगी रखना चाहते हैं या फिर आपको अगर आंखों से संबंधित अभी कोई तकलीफ है, जैसे कि आंखों में बहुत ज़्यादा रूखापन है यानी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस फील होती है और फिर इस ड्राइनेस के कारण आपको बहुत ज़्यादा इचिंग यानी बहुत खुजली आती है, या फिर आंखों में जलन है, आंखें लाल हो जाती है, आंखों से पानी आता है, या फिर आपका स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा है यानी जैसे कि मोबाइल या लैपटॉप देखना आपका बहुत ज़्यादा है और ये आपकी मजबूरी है और इसके कारण आपको अभी कोई तकलीफ़ हो रही है, या फिर किसी को चश्मे का नंबर है और वो चश्मे का नंबर कम करना चाहते हैं, तो इसके लिए Ayurveda आपकी किस तरह से मदद कर सकता है, Ayurveda की संहिताओं में कौन से नौ उपाय यहाँ पे दिए हुए हैं जो आप बहुत ही आसानी से घर पे कर सकते हैं। और आँखों के लिए एक बहुत ही श्रेष्ठ औषधि जो है mahatriphala ghrita या mahatriphala ghee, जो Ayurveda के ग्रंथों में बताई हुई है, उसे लेने की सही विधि या उसके फायदे क्या-क्या है, तो इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, तो Ayurveda की सही जानकारी के लिए चैनल को Subscribe भी ज़रूर कीजिए। सबसे पहला जो उपाय है वो है नेत्र धावन। तो नेत्र धावन के लिए आप त्रिफला जल या त्रिफला क्वाथ का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। तो रात को सोने के पहले आपने एक मिट्टी के बर्तन में एक गिलास पानी डालना है। इसमें एक चम्मच त्रिफला चूर्ण आपने मिलाना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसको ढक के रखना है। दूसरे दिन सुबह इसे अच्छी तरह से छान के आपने इस्तेमाल करना है, या फिर आप इसका काढ़ा भी बना सकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए ये जो एक गिलास पानी हमने लिया, इसको उबालना है जब तक ये आधा ना बच जाए। तो ये हुआ हमारा त्रिफला क्वाथ। इस क्वाथ का भी आपने इसको अच्छी तरह से छान के फिर इस्तेमाल करना है। सुबह उठने के बाद, मल विसर्जन के बाद, दांत साफ करने के बाद आपने ये नेत्र धावन करना है। अब देखिए, इस नेत्र धावन के लिए इस तरह के जो आई कप्स है इनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें ये त्रिफला का क्वाथ यानी काढ़ा भर के इसमें आपने आँखों को डुबो के फिर ब्लिंक करना है। कम से कम 10 से 12 बार आप इस तरह से ब्लिंक कर सकते हैं। एक आँख के लिए जो काढ़ा आप इस्तेमाल करेंगे उसको फिर से आपने दूसरी आँख के लिए यूज़ नहीं करना है। शुरुआत में हो सकता है कि आपको हल्का सा इरिटेशन लगे, लेकिन बाद में आप बहुत ठंडक महसूस होगी, बहुत ही सुकून आएगा। तो इस तरह के ये बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। आपका ड्राइनेस है आँखों में या फिर आंखें लाल होती है या फिर पानी आता है, तो ये सभी तकलीफ़ें कम होने के लिए ये सिंपल जो नेत्र धावन है ये हमें मदद करता है। अगर आपका दिन भर में बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग है या धूप में जाना है तो रात को सोने के पहले भी आप इसे कर सकते हैं। अब हम आँखों को हमेशा स्वस्थ रखने वाली और आँखों की सभी समस्याओं को दूर करने वाली ऐसी एक बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधि के बारे में जानेंगे।
इसका नाम है mahatriphala ghrita या फिर महात्रिफला घी। अब देखिए, आँखों को हमेशा स्वस्थ रखने के लिए हमने कौन-कौन सी चीज़ों का सेवन करना चाहिए, इसके बारे में वाग्भट ऋषि ने अष्टांग हृदय इस ग्रंथ के उत्तर स्थान में बहुत ही विस्तृत रूप से बताया हुआ है। वो कहते हैं, सर्वदा च निषेवेत स्वस्थो अपि नयन प्रिय सैंधवम त्रिफला द्राक्षा यच्चे आहार भेषजम। इसमें त्रिफला का वर्णन है। त्रिफला यानी इसमें तीन फल है, haritaki, बिभीतक और amalaki, यानी हरड़, बहेड़ा और आंवला। अब ये जो त्रिफला है ये चक्षुष है, यानी आँखों के लिए बहुत अच्छी औषधि है। इसके साथ ही ये रसायन है, यानी हमारे संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए ये हितकर है। त्रिफला से सिद्ध किया हुआ जो घी है, जिसे Triphala घृत या त्रिफला घी कहा जाता है, ये एक बहुत ही गुणकारी आयुर्वेदिक औषधि है। लेकिन अगर त्रिफला के साथ और भी काफ़ी सारी आयुर्वेदिक औषधियों से घी सिद्ध किया जाता है तो उसे mahatriphala ghrita कहा जाता है या फिर महात्रिफला घी कहा जाता है। ये और भी ज़्यादा फायदेमंद है, इसके और भी अच्छी तरह से फायदे हमें मिलते हैं। तो यहाँ पे हम आपको रिकमेंड कर रहे हैं महर्षि Ayurveda का महात्रिफला घी। महर्षि Ayurveda ये 35 वर्षों से Ayurveda में एक विश्वसनीय नाम रहा है। 40 से ज़्यादा देशों में इनकी आयुर्वेदिक औषधियाँ उपलब्ध है। इनके द्वारा बनाया हुआ ये जो महात्रिफला घी है, ये शास्त्रोक्त विधि से बनाया हुआ है, यानी ये क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है। Ayurveda के ग्रंथों में इसे बनाने की जो विधि, इसका तरीका दिया हुआ है। महात्रिफला घी में हरड़, बहेड़ा और आंवला के अलावा भृंगराज, वासा, शतावरी, गिलोय, छोटी पिपली, द्राक्षा, नीलकमल, यष्टि मधु और छोटी कटेरी जैसी अन्य गुणकारी आयुर्वेदिक वनस्पतियों का, जड़ी बूटियों का समावेश है। महर्षि Ayurveda में महात्रिफला घी के निर्माण में यानी इसे बनाते समय थ्री स्टेप प्रोसेस को फॉलो किया जाता है। इसमें सबसे जो पहली स्टेप है, तो इसमें जो औषधियाँ है यानी जो आयुर्वेदिक वनस्पति है, इनको पानी में 24 घंटे भिगो के रखा जाता है। फिर घी को धीमी आंच पे पकाया जाता है। इसमें इन औषधि वनस्पतियों को भी मिक्स किया जाता है। दूसरी जो स्टेप है उसमें क्वाथ निर्माण की है, यानी जो वनस्पतियों की जड़ें हैं इनको पानी में उबाला जाता है, उनका क्वाथ बनाया जाता है और फिर इसे घी के साथ मिलाया जाता है। तीसरी जो स्टेप है कि कुछ और औषधि वनस्पतियों को भी इसमें मिलाया जाता है, घी को सिद्ध किया जाता है। तो इस तरह से जो शास्त्रोक्त विधि है इस घी को बनाने की, उसे पूरी तरह से अपनाया जाता है। यहाँ तक कि इसमें किसी भी तरह का कोई प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल नहीं किया जाता। चलिए अब देखते हैं कि महात्रिफला घी के सेवन से हमें क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। तो सबसे पहला जो फ़ायदा है कि आँखों को हमेशा स्वस्थ रखने के लिए, Eye Health को मेंटेन करने के लिए बहुत अच्छी औषधि है। साथ में आँखों की सभी प्रकार की समस्याएं, फिर चाहे वो आँखों में दर्द होना या फिर रूखापन है, खुजली है, आँखों से पानी आना, आँखें लाल होना, आँखों में जलन होना, या फिर जिनका टीवी, मोबाइल, लैपटॉप इस तरह का यूसेज है, आंखें बहुत ज़्यादा थक जाती है, या फिर अगर किसी को आँखों का चश्मा है, नंबर ज़्यादा है तो उसे कम करने के लिए, अगर किसी को रात में कम दिखाई देता है तो इस तरह की सभी समस्याओं में ये जो महात्रिफला घी है ये लाभदायक है। आँखों के साथ साथ ही महात्रिफला घी गट हेल्थ को भी इम्प्रूव करता है, यानी हमारी पाचन क्रिया को अच्छी बनाए रखता है। साथ ही में शरीर में जो वात, पित्त, कफ ये तीन दोष है, इनकी साम्यावस्था को बनाए रखने के लिए, यानी इनका समतोल, इनका बैलेंस बनाए रखने के लिए ये मदद करता है। और हमारी जो इम्यूनिटी है, यानी जो हमारी रोग प्रतिरोधक शक्ति है, उसको भी अच्छी बनाए रखने के लिए भी ये हमें मदद करता है। तो इस तरह से महात्रिफला घी के सेवन से हमें इतने सारे फायदे मिल सकते हैं। अब देखते हैं कि इस महात्रिफला घी को लेने की विधि क्या है, यानी इसकी सेवन विधि क्या है। तो ये जो महात्रिफला घी है इसको एक चम्मच यानी लगभग पाँच ग्राम की मात्रा में आपने दिन में दो बार लेना है गुनगुने पानी के साथ। सुबह आपने इसे खाली पेट लेना है। अब देखिए शुरुआत में हमने जो आपको त्रिफला के काढ़े से नेत्र धावन बताया, तो उस नेत्र धावन के तुरंत बाद आप इस जो ये महात्रिफला घी है इसका सेवन कर सकते हैं। इसके और भी अच्छे रिजल्ट्स हमें मिलते हैं। और फिर इसके बाद लगभग एक या डेढ़ घंटे तक या फिर आपकी अच्छी भूख लगने तक आपने कुछ भी नहीं खाना है। रात को सोने के लगभग एक घंटा पहले आपने इस महात्रिफला घी को लेना है। आप इस महात्रिफला घी को काजल की तरह आंखों के अंदर या फिर पलकों पर भी लगा सकते हैं। इससे अगर त्वचा में ड्राइनेस है, खुजली आती है या फिर वहाँ पे कोई इन्फेक्शन है या डार्क सर्कल है तो इनको कम करने के लिए भी मदद मिलती है। सभी उम्र के लोग यानी बच्चे, बुजुर्ग, स्त्री, पुरुष सभी महात्रिफला घी का सेवन कर सकते हैं। अगर आप इसे बच्चों को दे रहे हैं तो आधा चम्मच दिन में दो बार गुनगुने पानी के साथ ले। इसमें सिर्फ एक ही सावधानी लेनी है कि जो गर्भवती महिलाएं हैं वो महात्रिफला घी का सेवन ना करें। लोकली अप्लाई करने के लिए यानी लगाने के लिए वो इसे ज़रूर इस्तेमाल कर सकती है। तो इस तरह से महात्रिफला घी आंखों के लिए बहुत अच्छी औषधि है। अगर आप महर्षि Ayurveda का महात्रिफला घी ऑर्डर करना चाहते हैं तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे जाके आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। आँखों के लिए जो तीसरा उपाय है वो है अंजन या काजल। अब देखिए वाग्भट ऋषि ने दिनचर्या अध्याय में हमें हर रोज सुबह अंजन या काजल लगाने के लिए बताया हुआ है। इसे हम एक पारंपरिक विधि से बना सकते हैं। तो एक मिट्टी का दिया ले, उसमें आप गाय का घी या फिर जो अरंडी का तेल यानी जो कैस्टर ऑयल है वो ले सकते हैं। इस दिए को जला के उसके ऊपर जो तांबे की एक प्लेट है उसको आपने ढक के रखना है तब तक कि ये दिया बुझ ना जाए। और फिर इस प्लेट के अंदर पूरा काला सा जम जाता है तो इस कज्जली को हमने बाद में निकाल के लेना है। इसमें एक एक बूंद घी को मिलाते हुए इसे अच्छी तरह से फेंटना है। लगभग आधा घंटा हमने इसे फेंटना है ताकि एक बहुत ही सॉफ्ट सा हमारा काजल बन जाए। और फिर इस काजल को एक स्टील की या फिर चांदी की या कांच की छोटी डिब्बी में आपने भर के रखना है। और फिर साफ सुथरे हाथों से जो नाखून है उसको अच्छी तरह से काट के फिर हमने इसे आँखों में लगाना है। काजल बनाने की इस पारंपरिक विधि पर हमने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। आँखों को हमेशा स्वस्थ रखने के लिए जो चौथा उपाय है वो है त्राटक या आई एक्सरसाइज। त्राटक आप अलग-अलग तरीकों से कर सकते हैं। त्राटक यानी किसी वस्तु, ऑब्जेक्ट, पॉइंट या दीपक की तरफ एक टक देखना। त्राटक करने के लिए एक दीपक या कैंडल को जला के इसे 16 से 20 इंच की दूरी पर रखें। इसकी लौ आपके आंखों से निचले स्तर पर होनी चाहिए, इसकी जोत स्थिर होनी चाहिए, इसलिए रूम या जिस जगह पे आप इसे कर रहे हैं वहाँ पे जोर की हवा ना आए और वहाँ पर बहुत ज़्यादा उजाला या फिर बहुत अंधेरा भी ना हो। तो दिए की लौ को एक टक देखे जब तक कि आंखों से पानी ना आए या फिर आंखें थक ना जाए। अगर कंफर्टेबल ना लगे तो आंखें झपका ले। त्राटक को रोज़ दो से चार मिनट करना चाहिए। इसे रात में सोने के पहले या फिर सुबह ध्यान के समय भी आप इसे कर सकते हैं। आँखों के मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप आईबॉल एक्सरसाइजेस भी कर सकते हैं, जैसे आँखों को दाएं बाएं ऊपर नीचे देखें। जब भी आप ये आईबॉल एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपके सिर को स्थिर रखें। त्राटक करने से अनेक फायदे होते हैं, जैसे कि आँखों की मांसपेशियां मजबूत होना, एकाग्रता का बढ़ना, दूर की नज़र सुधारना, मेमोरी में सुधार लाना और मन को शांत करना। अगला उपाय है नेत्र तर्पण या नेत्र बस्ती। तो इसके लिए जो उड़द की दाल का आटा है उसकी रिंग आंखों की चारों ओर बनाई जाती है और उसमें जो महात्रिफला घी या फिर त्रिफला घी या फिर और भी कुछ औषधियों से सिद्ध जो घी है उसको गुनगुना करके डाला जाता है और इसमें आपने आंखों को झपकाना है। जनरली ये जो नेत्र बस्ती की जो प्रोसीजर है वो आप अपने नज़दीकी आयुर्वेद चिकित्सक के यहाँ पे कर सकते हैं। अब आप इसे सिंपल वे में आप घर पे कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। तो जो हमने पहले नेत्र धावन के लिए ये आई कप देखा, इसी आई कप में त्रिफला घी या फिर महात्रिफला घी को गुनगुना करके आपने इसको भरना है और इसमें अपने आंखों को डुबो के ब्लिंक करना है। तो ये बहुत ही सिंपल मेथड है। अगर ये आई कप आपकी आंखों पे बहुत अच्छे से फिट आता है तो आप इसे उल्टा कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो घी है वो निकल जाने का डर रहता है, तो थोड़ा सा ध्यान से करें या जस्ट इसको अपने डिप करना है आंखों को और इसको ब्लिंक करना है। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। इससे भी आंखों का स्वास्थ्य अच्छा रखने के लिए, समस्याओं को दूर करने के लिए हमें मदद मिलती है। अगला उपाय है पादाभ्यंग। तो वाग्भट ऋषि कहते हैं कि हमारे पैर के तलवों में दो विस्तृत सिराएं होती है जो हमारे आंखों की ओर जाके शाखा प्रशाखाओं में बढ़ जाती है। तो जब हम पैरों के तलवों में अभ्यंग करते हैं, मालिश करते हैं, तो इसका फायदा हमें आंखों के लिए मिलता है।
इसलिए हमने प्रतिदिन पादाभ्यंग करना बहुत ज़रूरी है। इसके बारे में हमने डिटेल वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो वो आप देख सकते हैं। पैरों के तलवों में आपने मालिश करनी है। इसे करने के लिए आप जो गाय का घी है या नारियल का तेल है, तिल का तेल है, इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप हाथ से भी ये मालिश कर सकते हैं या इस तरह का यंत्र भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपके घर में जो कांसे की कटोरी या पीतल की कटोरी है तो उससे भी आप ये अभ्यंग या पादाभ्यंग कर सकते हैं। इसकी जो वीडियो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से आप इसे देख सकते हैं। आँखों के लिए जो अगला उपाय है वो है नस्य। Ayurveda में कहा गया है नासा ही शिरसो द्वारम। तो अगर आपको सिर से संबंधित कोई बीमारी है या फिर इंद्रियों से संबंधित अगर कोई तकलीफ है तो उसे सिर तक पहुंचाने का जो रास्ता है वो नाक से है। गले के ऊपर की जितनी भी बीमारियां हैं, फिर जो चाहे वो कान की बीमारी हो, नाक की हो, आँखों की हो, तो वहाँ के लिए आपको जो ऑयल है या घी है तो ये पहुंचाने का सबसे आसान जो रास्ता है वो नाक से होते हुए जाता है। तो इसके लिए आप तिल का तेल या नारियल का तेल या गाय का घी या फिर जो अनु तेल है या पंचेंद्रिय वर्धन तेल है, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नस्य के बारे में भी हमने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। Ayurveda में जो प्रतिमर्श नस्य है, यानी रोज़ आप एक से दो बूंदे ये जो घी या तेल है इसकी नाक में अगर डालते हैं तो ये Ayurveda में दिनचर्या में रिकमेंड किया हुआ है। सिर्फ आँखों के लिए ही नहीं लेकिन सभी इंद्रियों को स्वस्थ रखने के लिए, अच्छी नींद के लिए ये हमें मदद करता है। वाग्भट ऋषि ने अष्टांग हृदय इस ग्रंथ में हमारे लिए आँखों के लिए सबसे पथ्यकर आहार कौन सा हो सकता है वो भी बताया है। तो जो लोग स्वस्थ है या जिनको आँखों से संबंधित अभी कोई तकलीफ है तो ये दोनों इसे ले सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो बताते हैं वो है पुराना वाला जो अनाज है, यानी गेहूँ है, चावल है, जौ है, तो ये लगभग एक साल पहले का पुराना अनाज हमने यूज़ करना है। तब तक हमने इसे स्टोर करके रखना है और फिर हम इसे यूज़ कर सकते हैं ताकि ये और ज़्यादा पथ्यकर हो। दूसरी जो चीज़ वो बताते हैं वो है मूंग की दाल। तो मूंग की दाल भी फिर चाहे वो पीली दाल हो या हरी दाल हो, वो भी हमारे लिए पथ्यकर है। तीसरी जो चीज़ है वो है गोघृत, यानी जो गाय का घी है वो भी हमारे लिए पथ्यकर है, तो खाने में भी हमने इसे ज़रूर रखना है। साथ ही में जो पुराण घृत है, यानी जो पुराना हुआ जो घी है वो आँखों के लगाने के लिए भी बहुत ही अच्छी औषधि है। इसके साथ ही फलों में जो अनार है, यानी जिसे दाड़िम कहा जाता है, वो बहुत अच्छा फल है। यहाँ तक कि आप मुनक्का यूज़ कर सकते हैं। जो मिश्री है, स्पेशली जो धागे वाली मिश्री है, वो भी हमारे लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है। नमक में आपने सेंधा नमक यूज़ करना है। तो इस तरह से खान पान में जो हमारे लिए पथ्यकर चीज़ें हैं, जो हमारे आँखों के स्वास्थ्य को बढ़ा सकती है, उसका वर्णन भी हमें Ayurveda में मिलता है।
अब देखते हैं कि हमारे लिए अपथ्यकर विहार कौन सा है, यानी हमारी कौन सी आदतें आँखों को नुकसान पहुंचा सकती है। तो सबसे पहली जो आदत है वो है अधारणीय वेगों को रोकना। अब देखिए Ayurveda में तेरह प्रकार के अधारणीय वेग बताए हुए हैं, जैसे कि यूरिन, स्टूल, भूख, प्यास, नींद का वेग। तो इस पर हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। तो हमें ये जो तेरह प्रकार के वेग है इन्हें ना तो ज़बरदस्ती से उत्पन्न करना है, ना तो इन्हें रोकना है। ये दोनों तरह की चीज़ें हमारे स्वास्थ्य के लिए, यहाँ तक कि हमारे आँखों के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छी नहीं है। तो ये सबसे पहला नियम उन्होंने बताया है। दूसरा जो है कि अजीर्णाशन है या अध्यशन है, जैसे किसी को अजीर्ण हुआ है, पहले खाया हुआ खाना पचा नहीं है, तो अगर फिर भी वो खाते हैं, या फिर दूसरी बात कि जिनको बहुत ज़्यादा भूख लगी है लेकिन फिर भी वो खाना स्किप कर रहे हैं, तो ये दोनों चीज़ें भी आँखों के स्वास्थ्य के लिए नुकसान कर सकती है। तीसरी जो बात उन्होंने बताई है वो है दिवास्वाप। अगर आप दिन में सोते हैं तो वो भी आपके आँखों के लिए अच्छी नहीं है, या फिर अगर आप रात को जागते हैं तो ये भी आँखों को नुकसान पहुंचा सकता है। यहाँ तक कि जो विदाही और विष्टम्भी आहार और औषधि ये भी आपको नुकसान पहुंचा सकती है। यानी जो खान पान या जो ऐसी मेडिसिन है कि जो आपका पित्त बढ़ाए या फिर आपको कॉन्स्टिपेशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो, तो ऐसी सभी तरह की चीज़ों को हमने अवॉइड करना है। तो इस तरह Ayurveda में इन पथ्यकर आहार के साथ साथ ही अपथ्यकर विहार भी बताया हुआ है। तो इस तरह से आज के वीडियो में हमने आँखों को हमेशा स्वस्थ रखने के लिए और सभी समस्याओं से बचाने के लिए या फिर समस्याओं को ठीक करने के लिए Ayurveda के अनुसार जो नौ उपाय आप आपके घर में कर सकते हैं उसकी पूरी जानकारी ली है। कहने के लिए तो ये नौ उपाय है, लेकिन आप बहुत ही कम समय में और बहुत आसानी से इसे कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपकी मदद ज़रूर करेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो Like, Share और Subscribe कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Ayurveda को अपनाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।